दोस्तों नमस्कार, मैं जितेंद्र कुमार। तो इस वीडियो में आज हम बात करेंगे कि Alice blue mobile application पे जो नया अपडेट आया है सिक्योरिटी फीचर का TOTP पिन जनरेट करना, उसको कैसे आप जनरेट करेंगे इजी तरीके पे मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बता दूंगा। तो आप इजी तरीके से आप क्या करेंगे, इस O T T O T P को सेट कर पाएंगे। ठीक है, तो वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, अपने एप्लीकेशन पे जाना है, Alice blue के एप्लीकेशन पे। तो ये आपकी एप्लीकेशन खुल जाएगी। स्विच टू इसमें क्लिक करना है। इसके बाद आपको यहाँ पे जो भी आपकी आईडी है वो आपको अपनी आईडी यहाँ पे डालनी पड़ेगी। जैसे मेरी आईडी जो भी है, आईडी डालने के बाद आपको Login में क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद जो आपको first time password आया होगा आपके मोबाइल पे, वो आपको यहाँ पे इंटर करना है। ठीक है, मैंने पहले ही बना रखा है, फिर भी मैं वो कर रहा हूँ। पासवर्ड डालने के बाद सिंपल सा आपको Login में क्लिक करना है। जैसे ही क्लिक करेंगे आपको यहाँ पे ईयर ऑफ बर्थ मांगेगा, आपको सिंपल सा अपना ईयर ऑफ बर्थ डालना है। तो कुछ इस तरह का इंटरफेस आपको देखने को मिलेगा। इसके बाद आपको कुछ नहीं करना है, घबराना नहीं है। आपको Enable external TOTP में आपको सिंपल सा क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक करेंगे तो आपको एक एसएमएस के थ्रू आपके मोबाइल नंबर पे आपको एक ओटीपी आएगा। तो कुछ इस तरह का आपके मोबाइल नंबर पे और आपके आ, मेल आईडी दोनों पे आपको कुछ इस तरह का आपको ओटीपी देखने को मिलेगा। तो आप सिंपल से क्या करेंगे, ये जो ओटीपी है वो ओटीपी आपको डाल देना है। जैसे आप ओटीपी डालेंगे तो कुछ इस तरह का आपको इंटरफेस देखने को मिलेगा। तो आपको कुछ नहीं करना है, आपका जो ये क्यूआर कोड दिख रहा है उसके नीचे लिखा है can not scan question mark copy the king, तो इसको आपको क्या करना है, सिंपल सा कॉपी कर लेना है। ठीक है, कॉपी करने के बाद आपको अगर आपके फ़ोन पे google ऑथेंटिक जो एप्लीकेशन होता है वो नहीं है तो सबसे पहले आपको ये google ऑथेंटिक आपको डाउनलोड करना पड़ेगा। तो क्या करें आप, उसके लिए प्ले स्टोर पे जाएं और प्ले स्टोर से google authenticator करके एक एप्लीकेशन आता है, उसको आप डाउनलोड कर लें। ठीक है, डाउनलोड जैसे ही करेंगे इसके बाद आप इसको ओपन करेंगे। इसके बाद कुछ इस तरह का इंटरफेस देखने को मिलेगा। आपको सिंपल सा गेट स्टार्टेड में क्लिक करना है और इंटर सेटअप की में क्लिक करना है इस वाले ऑप्शन में। ठीक है, यहाँ पे अकाउंट नेम और योर की डाल योर की का ऑप्शन आएगा। आपको योर नेम में वॉट जो भी आपको डालना है वो डाल सकते हैं।
मैं यहाँ पे एलाइस डाल रहा हूँ, ठीक है। योर की में जो आपने वहाँ से की कॉपी की थी, ये जो आपने की कॉपी की थी उसको सिंपल सा यहाँ पे आपको पेस्ट करना है। ये देखिए पेस्ट हो गया। इसके बाद आपको ऐड में क्लिक करना है। जैसे ही आप ऐड में क्लिक करेंगे तो कुछ इस तरह का आपको इंटरफेस देखने को मिलेगा, ठीक है। ठीक है, तो ये जो कोड आपको देखने को मिल रहा है यही कोड सेम आपको यहाँ पे मेंशन करना पड़ेगा, ठीक है। तो ये जो कोड है आपको यहाँ पे मेंशन करना पड़ेगा, ठीक है। ठीक है, तो कुछ इस तरह का आपका इंटरफेस आपको देखने को मिलेगा। अब क्या है, आपका जो भी है सेटअप हो चुका है। अब क्या करेंगे आप, आप क्या करें, सिंपल सा सारी प्रोसेस हो चुकी है। अब क्या करें, google authenticator में जा, आप जाएं, सिंपल सा ये जो कोड आया है आपको वो कोड डालें आप दोबारा से वहाँ पे। ठीक है, ये आ गया टू एफ ए वाला ऑप्शन आ गया आपको बस। अब आपको कुछ नहीं करना है, आपको इनेबल नाउ में क्लिक करना है, ठीक है ना। तो यहाँ पे आपका फेस रिकग्नाइज और क्या करना पड़ेगा, फिंगरप्रिंट का ऑप्शन आएगा। ये आपके मोबाइल फ़ोन का फीचर्स है जो आपने Login करते समय आपने जब नया मोबाइल लिया होगा, सिक्योरिटी फीचर्स डाला होगा, वो उस तरह का जो आपने फिंगरप्रिंट डाला होगा वो फिंगरप्रिंट यहाँ पे आप ऐड कर सकते हैं, ठीक है। जैसे ही आप इसमें क्लिक करेंगे, आप देखिए आपका ये एप्लीकेशन ओपन हो चुका है, ठीक है। तो आपको दो मोबाइल फ़ोन की ज़रूरत नहीं होगी, आप एक ही मोबाइल पे इस एप्लीकेशन को इजी तरीके से आप रन कर पाएंगे और google authenticator के थ्रू आप ये एप्लीकेशन को ओपन कर पाएंगे। बहुत इजी तरीका है, सिंपल तरीका है, आपको कुछ नहीं करना है। जो मैंने स्टेप आपको बताए हैं वो स्टेप फॉलो करना है और आप इजी तरीके से आप इस पासवर्ड को आप जनरेट कर पाएंगे। first time अगर जब आप Login करेंगे थोड़ी सी आपको प्रॉब्लम हो सकती है। आ, जैसे ही आपका एक बार Login हो जाएगा इसके बाद आपको कुछ नहीं करना पड़ेगा। जब भी आप Login करें तो आप क्या करें, google authenticator में जाएं, आपका इजी तरीके से वहाँ जो कोड होगा वो कोड यहाँ पे आप पुट कर देंगे, डाल देंगे। इसके बाद आपका एप्लीकेशन ओपन हो जाएगा। मैं आपको एक बार ही प्रैक्टिकल करके दिखा देता हूँ। सबसे पहले मैं इस एप्लीकेशन को अपने लॉग आउट करता हूँ। कि मैंने लॉग आउट कर दिया है। अब मुझे जैसे इसको फिर से क्या करना पड़ेगा, आ, मुझे Login करना है, तो उसके लिए मैं बता देता हूँ क्या करना पड़ेगा। फर्स्ट ऑफ ऑल आपको क्या करना पड़ेगा, अपना पासवर्ड डालना पड़ेगा, जो भी आपका आपने पासवर्ड बना रखा है।
ठीक है, अब ये आ गया है आपको TOTP वाला ऑप्शन। ठीक है, TOTP जैसे ही पूछेगा आपको सिंपल सा google authenticator वाले एप्लीकेशन पे जाना है आपको, और वहाँ जो कोई कोड आपको दिखेगा वो कोड आपको यहाँ पे मेंशन कर देना है। जैसे ये कोड मेरा दिख रहा है, ठीक है ना। अच्छा, ये, ये हर 20 सेकंड में चेंज होता रहता है, तो उसके लिए आप घबराएं नहीं, जो भी यहाँ पे दिखेगा उसको आप डाल दें इसी तरीके से। ठीक है, ये देखिए मेरा एप्लीकेशन ओपन हो चुका है। तो इस कुछ इस तरह से आप इजी तरीके पे इस google authenticator वाले अपली प्रोसेस कर सकते हैं। ठीक है, वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। धन्यवाद।